आजो आमी जोग्राफिक को थर्ड चैप्टर दाट इस हाइड्रोस्पेर को ओसन करेंट स्पा आमी पुर्णे चो क्लास 10 को विशेस गरी आमीले कुने बनी चैप्टर पॉणग गाड़ी काती माक्स को पुशन अउश त्यो दे अनार्ट माक्स यो चैप्टर बडा पुश्ण नग फिक्स अउश और दुई माक्स को माया केवडा दुइटा कुश्ण अउश और समसंगे मलिटिपल चोइस र यह वड़ा ओसन करेंट सा और ताइट सा फर्स्त आमी आजो ओसन करेंट सा ग्राइट सा बेसीक हेडा केरे हाइड्रस्पेर हम्रो अर्थ मा बाहा को जटीकवनी वाटर बोडी जुन चा आइधर इच सीज ओसन्स लेक्स रीवर बिलोंस तो दिस हाइड्रो स्वेर बкі माई शुक्तेपर्संट और टीकवरी गाजो डीकवरी पूसीन अथ σας इंच कुछकान के हो इस सल्दोस्पेर्स उच दोशन मां दोड़ी कि सिंक research ओसन मां दुई की सिंको मूब्मेंट हुँछ बेशिकली आमिले एले बडे एवड़ा definite direction मां regular pattern मां जुँचाई मूब्मेंट हुच तेला आमी ocean currents बन्छ अनि औरपो vertical movement बन्छ जुँचाई ocean इक वाटर मां तेला आमी waves बन्छ waves रो ocean currents मां कातिवड़ा डिफरेंशे चाई ocean currents डाइनेमिक हो ocean waves जुँचे मूब्मेंट इसको movement static होँच horizontal movement उचा ocean currents बने vertical movement उचा oceanic waves को इसको causes जुचे चाई प्लानेटरी ocean currents को causes अनुचे चाई प्लानेटरी winds rotation of the earth variation in temperature salinity density of ocean water ले गवार्दा हेरेंशे waves को movement जुचे लेपनी उच त्यो winds ले गवार्दा हेरेंशे effects ocean currents ले coastal climate में दमें डॉलाग दमें effect पार्षा whereas waves ले उने effect पार्था next thing आँच ocean currents मां हेरे बने दुएक्ट किसिम को ocean currents उच यहवड़ा warm ocean currents उच और को cold ocean currents आपीन नोखस अपत्रों यहनु शक्तों warm ocean currents आपनी जनरली equatorial region मा कुछा अनि टैसको movement equatorial region to polar region आपनी northern hemisphere आ यहा तीन दुएट़र पटी यह cold water रह यह warm water यह cold यह Atlantic region हो बने यह Arctic region यह पटी आपी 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 आपीर आपापा क्या motion देख्वेश हो येशको मुभ्बेण कुछा अनि ocean currents जुन चे warm ocean currents सुन्छा तेला आमिले surface currents पनी बन्छा किन अनि जव तात्तिन चा कुने चीज त्यो मात ही पूर्छा अनि त्यो water को ocean को मातलो बाग माँ बाग्छा तेस्ते कवारा cold ocean currents सुन्छा तेला under current बन्छा येवाली माद्दी में वड़ा filling the blanks, my question आपको पनी थेओ अनि आवा आमिने basically यहने चाहूं causes of the origin of ocean currents केके हूं rotation of the earth येवडा important कारण हूं जब अर्थ को rotation हुन्छा because of korealis force ले गर दाहेरी जुचे rotation produce उन्छा तेहां देकी fellow slal ले गर दाहेरी northern hemisphere मा right hand side मा र southern hemisphere मा leftward येशको आमी movement देखनों पाँचो wind ले औरको effect गर्छा, planetary winds जुचे उन्छा तेले गर दापनी ocean currents को movement दुचा अनि northern hemisphere मा clockwise direction मा move गर्छा वने southern hemisphere मा यो anti clockwise direction मा movement दुचा आमीले रुच्व सक्षो ये पनी northern hemisphere मा clockwise direction मा र southern hemisphere मा anti clockwise direction मा movement दुचा जुचे ले पनी trade wind ले जब ओसन करेंट्स माती effect पार्छा तेशको direction north east movement रुचा northern hemisphere मा रा south east movement रुचा southern hemisphere मा वेस्टर्लीज ला है रहे बने ocean currents from the west to east direction मा move गर्छा western east को effect ले गर्दा है और polar wind को effect ले गर्दा करी temperature of oceanic water जब पानी ताप इंच वर्म equatorial region मा it becomes lighter and its surface flow has a surface current अनि यो तिमारको मात लो बार कटी इसको भूम में ढामी देख्चो equatorial region देखी polar region मा polar water dense उंच अनि तेवचे underwater को रुख माया चीशो भाको ले गर्दा केड़ी heavy भाको ले गर्दा dense भाको ले गर्दा केड़ी तल अपर्थी बढ़ा यानकि बित्र अपर्थी भाग बढ़ा movement आमी देख्चो जुन चाहिचे आमीने यह ड़ट को थुरू यह अबड़ा cold water को movement आमी देख्चो अर्पो salinity of water ले गर्दा पनी ocean को अरिजिनेशन हुँच salinity of water अलग-अलग area मा अलग-अलग उँच less saline water it becomes lighter so it flows as a surface water अनी तेई more saline चाहबने dense भाको ले गर्दा है यह under current को रूप मा यह अशको मुशको मुशको अर्पो density of oceanic water density of ocean water depends on temperature salinity or atmospheric pressure depends on the density ocean water high density flows under as a under current अनी तेख्टे बाद low density to surface current को रूप मा अर्पो अर्पो origination causes of origination of ocean current melting of ice capes or melting of ice less addition of ocean water मा जग melting of ishnole less saline अनी तेख्को ocean water is moved from ocean water moved as a ocean current shape of the coastal line सरूछ coastal line सिता stroke गर दाकेरी पनी इसको group bend उन्छा bifurcate बाइपट उन्छा ocean current सरूछ अनी अर्पो उन्छा seasonal variation दे पर दाकेरी summer period मा यो north summer period मा यो south west monsoon बूप गर चावने winter period मा यो north east monsoon को रूप मा इसको आमी बूप में देख्को so many other factors behind the origination of ocean currents like reeds evaporation, variation in pressures and so many others अनी तुप्रही effects देख्षाओ ocean currents को and ocean currents को effect ले गादा fishing grounds और formation और bank and अनी तुम्ही important role play गादा commercial fishing मा अनी यह लबरादोर कॉरेंट यहान Gulf of streams जब यहान को movement हुँच माति वड़ाद लेगरादोर कोल्ड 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 हो गर्फ इसको mix हुँच तेया लेकि warm and cold currents जब मिट हुँच तेया यहान cold currents brings icebergs which melts melted by the warm ocean currents and deposit morans and क्यो morans खानू लाइच क्योंच इवड़ा इंपर्टेंट main food products planktons को और लार्ज बैंक शरू को formation ते लेगर दाख हुँच किना मने Grand Bank George's Bank near Newfoundland Dover Bank Rockfall Banks British Isles अरू में यह कारू लेगर दाख हुआ formation दाख हुआ यह वड़ा formation हुच sunlight प्रपर पसिया को लेगर दाख है कोस्थ एदियाज मां Grand Bank अरू को छे हुगा यह पाता मां यह नर्थ अमेरिका को पातो गल्फिश्टिम यह यह लेगर दाख है अनि यह जब मिक्स हुदाख है यह फीशेज अब यह खानाँच अनि त्यों लेगर दाख है यह लेगर दाख है यह को क्लामेटिक क्लामेट पानी इफेक पारच कोस्टल क्लामेट रिजर मां जब कोल्ड लेबरादोर कॉरेंट्र वर्म गल्फिश्टिम को में सुन्च तेथी प्याला यहां फोगी वेदर कॉंडिशन देवलोप्त है dense forest हुँच that is very harmful for the movement of sheep तेले movement लाइब ब्लोग गर्शा किने यह ती टावलाग देम शुच कि ते छेवको केई चीज पनी देख दाइना तेस्ते पार आमीले यहरे बने warm curosio current keeps warm the western coast of Japan cold laboratory current ले newfoundland लाइब चीशो बनाइटिन चबने उधा औरको सेम latitude मां भायरापनी curosio को effect ले गर्दा हैनी warm curosio current को effect लेगा the western coast of Japan तेया तातो बाइब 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 चाव wind originated over warm ocean currents जब wind warm ocean currents मां originate हुँच तेले landmass मां जब इंटर गर्च तेले moisture क्यारी गर्च whereas wind blowing over cold ocean currents it's not carrying any moisture so there is no rain in coastal areas warm ocean current and cold currents flow side by side and water warm ocean currents condenses in contact with cold current warm ocean currents and cold currents condensed and condensed foggy and weather stormy weather formation formation backflow fog that is called a cold war that is called a cold war this foggy wall formation java laborator current gulf of the Gulf of world temperature change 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 of world climate ocean currents temperature global warming temperature ocean equator change change and that is frequent number of cyclonic effects day by day tropical cyclones and Indian ocean hurricanes hurricanes typhoon willy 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 increase and ocean currents climate change and alnino that is christ child or little boy objectives multiple that is the girl child and little girl and little girl little girl and little girl and little girl willy change as warm current and alnino warm ocean currents increase and the effect of Indian land mass and the ocean current last topic that is sargasso sea important questions do max part of Atlantic ocean part of and equatorial between 0 degree north 20 degree north or 40 degree north in this area 3 ocean current Atlantic ocean North Atlantic Gulf of Canary areas North Atlantic pode north another south ale and a land with the plant severed by सार्गासम बनने वीड्स ये वड़ा डेवलोप्ट हुच ते वड़ा मैं सेंचयानू वीड्स हो ओसनी प्लान्ट हो अनी ग्रो प्रफॉर्म लेक्टमे बेशी आमी देखनो पौँच अनी यो छेत्रा लाइचे इट इस ती बहल बहल मैंने बेशी खámड लेक्टमे कोचा सार्गासम वीड्स अनी खिर्दाब देखनो भौच ओवड फो Tides alternate rise and fall of surface water . am i.ext Age of water is known as high tide and while fall of water is known as low tide . पनिकालच ताईट्सको ओरिजिनेशन को कारण मिनी डूइचा छा रोटेशन अवध अर्थ र अर्ख ग्रेविटेशनल पुन अफ़ द शण एंड द मून उल्च rotation of the earth centrifugal force जुन्चा ही rotation of the earth ले गरदाखे री produce उन्चा तेले tides लाई originate गर्च opposite side of the earth जुन्चा ही फेशिंग towards the moon तेयो पठी आमें tides डेवलोग बाखो देख्षो या produce बाखो देख्षो तेस देवाई gravitational pulling of the sun and the moon ले गरदाखे Newton's law of gravity को हेरे बने sun and the moon responsible for generating high and low tides on the earth surface but क्योंचा बने moon is nearer to the earth so it is mainly due to the gravitational pull of the moon लेगवादागे अनि tides तेती बेला earth surface में आमे डेवलोग धाखो देख्षो tides different different हुन्चा primary tides तेले गाँचा facing the moon experience maximum pull तेला primary tides गाँचा अनि तेती बेला primary tides जबाँचा तेती बेला high tides development जस्ताई यो facing towards moon अमीले हेदे बने facing towards moon more water body is attracted या अनि या आमीले primary tides बेर चाँचा पर तेशको और को side मान opposite side मान जुन्चे secondary tides हुन्चा that is opposite place में experience गाँचा अनि secondary tides यो centrifugal force of the earth लेगाँचा है या secondary tides developed तेशने पर लो tides जुन्चे हुन्चा basically high tides are formed simultaneously high tides पछी low tides आँचा right angles जबा formation उन्चा right angles को जबा formation उन्चा तेदी बेला हमी देख्चा हूँ यो area माचे low tides developed यो right angle यह मून देखी right angle यह तापटी देखी right angle को formation बाको यो दूइटा side मान चे आमीले low tides developed बाको देख्चा हूँ और water moves away causing lowering the surface water तेलाई apes और low tide बनींचा हूँ आँचा tidal intervals जूँचे हूँचा tidal interval अरे 24 गंटा माया 24 hours 52 minutes two primary tides high tides को बीच माया difference जूँचे हूँचे यह time gap between 24 hours and 52 minutes हूँचा moon ले 27 दिन लाच्चा moon लाई revolve उनु अर्थ को चाराई तीर अनी spin गणुँचा अर्थ लाई 24 hours लाच्चा so in the day the moon जूँचे हूँचे advance उदाई जान दाखेडी यलाई 52 minutes 13 degree को जूँचे formation करचा यले ते ती वेला 13 degree required शूँचा अनी तेला 4 ले multiply दोर दाखेडी 52 हूँचा 52 minutes more experience another high tights को लागी ते वेर दाखेडी आमीरे एरचो tidal interval primary secondary tidal interval जूँचे जूँचा 12 hours 26 minutes को बेरचो अनी between one high tights next जूँचा ही low tights जूँचा जूँचे 6 hours 13 minutes को आमी देखनू पौँचा next आमचा आमरो spring tight जब sun moon र अर्थ एवड़े position मा उँचा जब straight line मा उँचा ते ती वेला यो position लाग CGG position बन देचा अनी ते ती वेला आमी लेके देख्षो high tights highest देख्षो अनी त्यो highest tights लागे बनेचा ते दी वेला nip tight ओ, nip tight जूँचे उँचा योचे right angle मा अनी योचे क्यो nip tight low tights यो nip tight जूँचे उँचा आमी ले low tights देख्षो पौँचों यह tights उँच अनी यहाँ चेके उँचा पने यहाँ योज अड़ामा आमी sun देख्षों यहाँ अर थुँचा अनी यहाँ चेके मून उँचा यो पोजीशन जुँचे straight line मा उँचा यहाँ आमी के बन्चा CGG पोजीशन बन्चा अनी यह full moon moon हुँचा यो यह ती वेला high tights जुँचे spring tights आमी देख्षों nip tight हुदाख्ये यह काई direction यहाँ पोजीशन जुँचा moon यहाँ पोजीशन जुँचा यो पाटा मा moon यहाँ पोजीशन ते दी वेला यहाँ राइट एंगल को formation गर्षों अनी यहाँ चे आमी ले it becomes least अनी त्या आमी निप टाइट डेवलप्गवाख्यों यो CGG पोजीशन जुँचा मेली यो बेसिकली मात देमिक तिरा आई बसने question हो CGG what is CGG बने centers of the sun moon and the earth straight line मा हुँचा अनी त्यो पोजीशन लाइचा if the sun moon lie on the same side यादी same side में यादी याई moon पनी एता आएदयो sun र अर्थ बहे बने तेलाइचा आमी के बन्चा कंजंक्शन पोजीशन बन्चा अनी full moon जब अपियर सुन्चा तेशको opposite side में sun and the moon position is known as opposition बन्चा तेलाइचा तेश्ताय पारा new moon र फूल मून मा आमी spring type बन्चा अर्पोजी बने को क्यो बने moon ले जब बन्दा एक तमें टाड़ो फूख्षा तेथी बेला अर्थ देखी moon को distance उन्च 4,7,000 km अनी तेव पोजीशन लाइचे आपोजी पोजीशन आमी बन्चा वेराज अर्पोजीशन पोजीशन तेथी बेला चे अर्थ देखी एकदमें नजीशन पोजीशन अर्थ आईड़ो बोर एथी बेला चे टाइड़ो बोर के हो गाने याणी याणी यवडा टाइड़ो वेव उन्चा जुन्चे 5-7 meters high मा जान्च height समा उठेड़ा जान्च अनी greater speed उन्च अनी basically टाइडल बोर इस्टेरी जर्मा जुन छे उँछा, तया आमी, reverse माह इंटर बाको देख शो, यानी, सिंपली गनवाने, reverse, oceanic water, जब, receiver थीर, move गर श, औनी, त्यती बेला, river, water, जब मूव गर्दाई गरेको भेडचो आमीले तेदी वेला रीवर्स चित यो रीवर को पोजीशन बहए योड़ा अनि यह इस्टेरिस को फार्मेशन बहए यह बड़ा ओसानिक वार्टर जब इंटर गर्छा यह बड़ा तेदी वेला जुन्चे वेवस डेवलाक्टून्च अनि तेलाे चे आमी के बंचो । ताइडल गोर्स यह तो टाइडाल गोर्स हुगली व्यार को इस्टेरिशम में कमनली आमी देखनू पाँशो। कथ योड़ा कंदीशन जुन चा फार टाइडल बोर्स दिूरिंग स्प्रिंग टाइड माय आमी देखनु पाँछो यो तु वाइड रिवर एंड दू माउथ हुनु पार्यो रिवर को जुन चाही माउथ माय त्या वाइडनेस हुनु पार्यो अबस्टरक्षन फ्रं एंटरिं टाइड वाटर हुनु पार्यो कुदे अस्टर 깔स पने अबस्टरक्षन पने उन्नु पार्यो प्रेहेड अफ्णल सेप्र्यो रिवर माउथ जुन चाइछा अली यथी funnel shape को अनु पर्यों अनी perennial river अनु पर्छा तेदी बेला river हुगली the height of the tidal bore आमीले 5 देखिले र 7 meter sorry 4 देखिले र 5 meter समा height समा आमी बैठ्छा एसको last जुन चाइए topic छा effect of tides चुझ जए effect of tides ताइच को effects ले गड़ाखे थुप्राई प्रभाव अरुपडशा large vessels अरुजूं चेऊंचा ships अरुजूं चेऊंचा तियो easily क्यों सक्षा छेव मा यो समुद्र को चेव मा आया बस नु सक्षा और को कुड़ा क्यों चाबने जब high tide sills रा अरवन वेस्स अरलाई पनी एले के गड़िंचा वस गड़िंचा जब low tide development अनी high tides turn the river water to be saline जब high tide develop नुचा river को water ला एले नुनिलो पनी गड़िंचा high tide often causes river beds to be shallow and silty river ko beds like shallow बने जबे को जुचता अमीदेख्षा हम इदेख्षा अनी during the high tide thuprae feces अर जुचा जुचा ओस ना पाँने तयो river बित्रापनी इंचा गर्चा cool temperature region में हेरे बने river ports जुचे जुचा रिमें frost free उन चायो अनी winter in winter because tides water turns the river water to be a saline river ko water लाए नुनिलो बने जेखी देखोले गड़ा खेरी यहां जुचे होंचा fog type होंचा जुचे तयो लागदाई ना frost free देख्षो cool temperature region में पनी अनी tides को और को यवड़ा important जुचे बईकर important हो आज present situation में हेरे बने एला आमिले टाइडल एनर्जी लाए electricity generate गर्णु माँपनी health गर्षा एले electricity generate गर्णु सक्षां tidal war often damage settlements and farmlands तर छेऊ छाओको यदी जगा आरू छो त्यो जगा माई एले के गर्षा त्या settlement सबने रा farmlands सबने तेले damage पनी गर्ने काम गर्षा थेंक्यू यो चैप्टर आमरो hydrosphere चैप्टर को यो डललाई जुन चे थे यो आमिले आजु तूर्या अनि सपवलाई जो जोले पनी आमरो क्यालिंग एशिय माई heroes network channel हेरनू उदैशा त्यालाई जती सब्सक्राइब गर्दीनोस share गर्दीनोस ण्या चैवार